Hello friend, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel expert study में। फ्रेंड, आज की इस वीडियो में मैं आपको दिखाने वाला हूं बिहार पुलिस अवर सेवा आयोग यानी कि बीपीएसएससी की तरफ से एक बहुत बड़ी अपडेट्स निकल कर के सामने आई है, जो कि उन्होंने दैनिक भास्कर के ऊपर क्या-क्या बोला है, ठीक है, मैं आपको दिखाता हूँ क्या कहा है। यहाँ पे देखिए, प्रेषक विशेष कार्य पदाधिकारी बिहार पुलिस अवर सेवा आयोग बिहार पटना, सेवा में संपादक दैनिक भास्कर पटना संस्करण बिहार पटना, ठीक है। प्रसंग आयोग कार्यालय का पत्र संख्या 105 दिनांक 9/2/2021। समाचार पत्र दैनिक भास्कर के दिनांक 18 जनवरी 2021 के अंक में प्रकाशित समाचार संयोग या सेटिंग यानी कि सहयोग या सेटिंग की जो बात कही गई थी दैनिक भास्कर के अखबारों में, ठीक है। महोदय, निर्देशानुसार उपर्युक्त विषय दैनिक भास्कर में दिनांक 18/1/2021 को प्रकाशित समाचार सहयोग या सेटिंग के संबंध में आपकी प्रतिक्रिया प्राप्त करने के लिए आयोग द्वारा ज्ञापन इतना इतना 9/2/2021 से आपको एक पत्र लिखा गया था, जिसमें आपसे वस्तुस्थिति स्पष्ट करने का आग्रह किया गया था। यानी कि दैनिक भास्कर को बोला गया था कि अगर आप कह रहे हैं ऐसी ऐसी बात है तो आप उसको स्पष्ट कीजिए, ठीक है। उक्त पत्र सर्वसाधारण की जानकारी के लिए आयोग की वेबसाइट पर भी प्रकाशित किया गया है। पत्र के आलोक में आपसे अपेक्षा की गई थी कि आपके द्वारा प्रकाशित समाचार के संबंध में जो भी प्रमाण उपलब्ध है वो आयोग के उपलब्ध कराए, कराएं, कराएंगे और यदि कोई प्रमाण उपलब्ध नहीं है तो आप उक्त समाचार का खंडन अपने समाचार पत्र में करेंगे, ठीक है। इतने दिन बीतने के बाद भी आपके द्वारा आयोग से संपर्क कर अपना पक्ष रखने की प्रयास नहीं किया गया, ठीक है। यानी कि दैनिक भास्कर को कहा गया था कि आप स्पष्ट कीजिए, ठीक है, प्रमाण दीजिए, लेकिन उन्होंने कुछ नहीं किया, ठीक है। ऐसी परिस्थिति में अधोहस्ताक्षरित द्वारा आपसे दूरभाष पर वार्ता करने का आपका पक्ष जानने की कोशिश की गई। आपके द्वारा बताया गया कि आप न तो आयोग के पत्र का उत्तर देंगे और न ही समाचार का खंडन अपने समाचार पत्र दैनिक भास्कर में करेंगे, ठीक है। और क्या कहा गया है फ्रेंड कि आपसे वार्ता के बाद यह बात स्पष्ट हुई कि अपने उक्त समाचार बिना किसी प्रमाण के प्रकाशित किया है। बहाली एक संवेदनशील मुद्दा है, बिना किसी प्रमाण या आधार के इस तरह के समाचार को झूठ एवं फर्जी समाचार की श्रेणी में माना जाएगा, ठीक है। ऐसी फर्जी समाचार प्रकाशित कर आपने आयोग की विश्वसनीयता पर प्रश्न चिन्ह उठाने की कोशिश की है। ऐसी फर्जी एवं झूठे समाचार अपने समाचार पत्र में प्रकाशित करने एवं स्वयं आपकी विश्वसनीयता प्रभावित होगी, ठीक है। एक राज्य स्तरीय समाचार पत्र का उद्देश्य समाचार के माध्यम में सच्चाई को जनता के सामने लाना है, परंतु खुद दुखद कि आपने झूठा एवं फर्जी समाचार प्रकाशित कर पत्रकारिता के मूलभूत सिद्धांतों का उल्लंघन किया है। इसी प्रकार सोशल मीडिया एवं यूट्यूब पर छोटे-छोटे तथाकथित समाचार चैनल एक षड्यंत्र के तहत दरोगा बहाली में धांधली को लेकर लगातार समाचार पत्र बना रहे हैं, जिसके लिए इनके पास कोई प्रमाण नहीं है, ठीक है।
धांधली की बात तो करते हैं लेकिन कोई प्रमाण नहीं दिखाते हैं। इसी प्रकार एक स्व घोषित छात्र नेता साजिश के तहत तहत दरोगा बहाली में धांधली की बात करते रहते हैं, जिसके लिए भी उनके पास कोई प्रमाण नहीं। इन सभी समाचार चैनलों जैसे कि फ्रेंड दिलीप जी जी ने एक मुद्दा उठाया था जिसमें उनको जेल भेजा गया, ठीक है, उन्हीं की ये बात चल रही है। इन सभी समाचार चैनलों एवं तथाकथित छात्र नेताओं को आयोग द्वारा आठ तीन दो हज़ार इक्कीस को नोटिस जारी की गई थी, जो आयोग की वेबसाइट पर उपलब्ध है। इस नोटिस को किसी चैनल या छात्र नेता द्वारा आज तक कोई जवाब नहीं दिया गया है। देखिए फ्रेंड, लोग पहले तो खड़े हो जाते हैं लेकिन बाद में पीछे हो जाते हैं, ठीक है। यहाँ स्पष्ट करना है चाहता हूँ कि जो अभ्यर्थी मुख्य परीक्षा में सफल हुए हैं वे अपने मेरिट से सफल हुए हैं, जो अभ्यर्थी असफल हुए हैं वे मेरिट से बाहर हो गए हैं और अब उनकी इस बहाली प्रक्रिया में कोई भूमिका नहीं रह गई है। बहाली में धांधली के आरोप झूठे एवं निराधार है। आयोग इसका पूर्ण रूप खंडन करता है। इस पत्र को सर्वसाधारण की जानकारी के लिए आयोग की वेबसाइट पर प्रकाशित किया जा रहा है। इसके बाद भी यदि आयोग के समकक्ष आप अपनी बात रखना चाहते हैं तो आपका स्वागत है, ठीक है। तो फ्रेंड, यानी कि आयोग ने क्लियर कर दिया है कि एग्ज़ाम जो हुआ है वो आपका पारदर्शिता में हुई है, ठीक है, उसमें किसी भी तरह की सेटिंग नहीं हुई, आयोग का कहना ये है। तो फ्रेंड, आज के लिए इतना ही रखता हूँ, फिर मिलते हैं आपके साथ नेक्स्ट वीडियो में और बात करेंगे नेक्स्ट टॉपिक पे।